आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या हर कोई सीक्रेट Narcissist है? तो कॉवर्ट नार्सिसिज्म की हम बात करें, कॉवर्ट मतलब ही होता है सीक्रेट, जो अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करता। देखिए, मैं एक ऐसे ही course लेके आया हूं, इसीलिए मैं नार्सिसिज्म के बारे में आपको बता भी रहा हूं। नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर, बेसिकली हम सारे पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स को कवर करने वाले हैं। रिलेशनशिप्स, टॉक्सिसिटी, विनिंग साइकोलॉजी। तो जो भी आपकी ज़िंदगी में गुस्सा है या जो भी खटास है, इस course के थ्रू आप दूर करेंगे। तो science for dealing with toxic people, ये हमारा course है जिसमें हम बहुत सारी चीज़ों की, स्पेशली नार्सिसिज्म की बहुत बढ़िया तरीके से बात करेंगे। तो सबसे पहले कौन एक कॉवर्ट Narcissist होता है? भाई सिंपल सी बात है, अगेन ग्रैंडियोस एक्सप्रेशन तो होती है, मैं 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 की यहाँ पे बात होती है, लेकिन जो ओवर्ट या क्लासिक Narcissist होते हैं उनसे ऑपोजिट होते हैं ये। कैसे? क्योंकि सबसे पहली बात तो ये अपनी आइडेंटिटी को बहुत ज़्यादा हाइड करते हैं। और आपको बता दूं कि ये इतने हम्बल, बताता हूं कैसे। आप साइंस देखिए पहले, बहुत सारे साइंस की हम बात करेंगे। सबसे पहले ये क्या करेंगे, बाकी नार्सिसिज्म आप तीन चार मीटिंग में शायद आप पता लगा लेंगे, कुछ तो पहली मीटिंग में ही क्लासिक Narcissist, लेकिन ये आप शायद तीन चार महीने में भी पता ना लगा पाए। ये आप, ये आपको तब पता लगेगा जब ये आपको पूरी जाल में जकड़ लेंगे। ये मकड़ी का जाला फैलाते हैं, और मकड़ी का जाला वैसे ही होता है ना कि जितना आप अंदर चले जाएंगे उतना ही फंसते जाएंगे। तो ये इतना हम्बल दिखाते हैं, इतना हम्बल, अपने, अपने अचीवमेंट को ब्रैग करेंगे बहुत ही हम्बल तरीके से कि अरे देखो मैं, देखो वैसे तो यार मेरे पास पैसे बहुत ज़्यादा हैं, हालांकि मैंने इसकी कोई चाह नहीं की, बट अब है तो हैं, और इसकी मैं बहुत ज़्यादा मदद भी करता हूँ, मैं इनकी मदद करता हूँ। अब आपको लगेगा कि यार कितनी मददगार है, लेकिन वो आपको ये जता रहा है कि उसके पास पैसे कितने हैं, ठीक है। तो बात यही है, ये इतना ज़्यादा ब्रैग करता है बहुत ही हम्बल तरीके से कि आप इनको पहचान ही नहीं पाते, सब प्लान करके चलते हैं। उसके बाद ये हमेशा विक्टिम, ये लगातार, पहले देखिए ये क्या करेंगे, ये आप, अरे आप कैसे हैं, आप ठीक हैं, और बताइए, अरे आइए, अरे अरे आइए, आप पहले बैठिए, अरे ना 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 ना, मेरे ऐसे संस्कार नहीं है, आप फ्लैट, तीन चार मीटिंग में फ्लैट। हर एक ट्रिक इनके पास होती है, हैट से एक एक ट्रिक निकालते हैं, ये सब दिखावा, सब फेक। और उसके बाद ये बातों ही बातों में आपको बताते हैं कि देखो यार मेरे साथ हमेशा बुरा हुआ है, जिंदगी में हमेशा मेरे साथ बुरा किया है, मैं हमेशा परेशान रहा हूं, मेरे पिताजी मुझे बहुत ज़्यादा मारते थे। ये विक्टिम दिखाते हैं। ये कभी भी, ये हमेशा दूसरों की गलती बता दे। याद रखिए, कोई भी इंसान अगर सिर्फ दूसरे की ही गलती बता रहा है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता सिर्फ उसी की होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन थोड़ी सी हमारी भी होती है। तो इंसान किस तरीके से बता रहा है आपको ध्यान देना है। तो ये बहुत ज्यादा दूसरों की गलती की, मेरी विक्टिम, मैं ही विक्टिम, मैं ही विक्टिम, और आप मान जाएंगे। अब ये पता है क्यों करते हैं? क्योंकि जब आप फंसेंगे और जब आप कुछ गलत करेंगे तो आप अपने आप को, अ, दोष दोगे, इनको नहीं दोगे, क्योंकि आपके दिमाग में ऑलरेडी फीड कर दिया है कि भाई मैं ही विक्टिम हूं। फिर वैलिडेशन, वैलिडेशन चाहिए इनको। अगर ये कुछ करेंगे सटल कॉम्पोनेंट्स के, सटल एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है ना, अगर कुछ करेंगे तो आप उनको, अगर वो आपके साथ है तो आप उनकी तारीफ करें, और अगर आप नहीं करेंगे तो शायद अभी नहीं लेकिन बाद में आपको ये पनिश करेंगे। तो बहुत ही प्यार से ये वैलिडेशन मांगते हैं, ठीक है। और एग्रेसिव होते हैं ये, बहुत ज्यादा तो नहीं, ठीक है, लेकिन इनडायरेक्टली ये, क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है कई बार, जैसे मान लीजिए कि शुरुआत में ही होता है, बाद में तो ये भी वही नार्सिसिज्म अपने मोड में आ जाते हैं, बट शुरुआत में हो सकता है कि आपको कुछ ऐसा सरकास्टिक बोले। अगर कोई भी आपको ताना मार रहा है, ताना तो वैसे एक बहुत बड़ा सीक्रेट साइन होता है कि आप निकल जाइए वहां से, उस इंसान के साथ रहिए नहीं। तो सार्केस्टिक कमेंट, किसी बात पे ताना, आपके लुक्स पे ताना, लुक्स पे जो लोग ताना मारते हैं वो तो जीते जागते शैतान होते हैं। ट्रीटमेंट, और बहुत ही प्यार से आपको तोड़ेंगे ये, ठीक है, ये भी करते हैं, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा, आपको लगेगा भाई चलो चलता है यार, लाइफ है, थोड़ा बहुत मजाक तो चलता ही है, लेकिन आपको नहीं पता है कि भाई इंसान ये कॉवर्ट Narcissist है। उसके बाद अपनी फॉल्ट को कभी भी नहीं मानेंगे, गलती ये जिंदगी में नहीं मानेंगे, सारा ब्लेम दूसरों पे लगाएंगे। ये तो इनको खुद डीएनए में होता है, खून में होता है, गलती नहीं मांगना। और एम्पैथी नहीं होती, आप रोएंगे, गिड़गिड़ाएंगे, ये तो एकदम लास्ट में होता ही है, ठीक है। एक जब आप मतलब सात आठ महीने तक, एक साल में आप पूरा जब घुस जाएंगे डीपली, कुछ नहीं, और बताएंगे तुम ही गलत हो, तुम जितना रो जितना गिड़गिड़ाओ, भीख भी मांग लो सबके सामने, कुछ भी इनके ऊपर असर नहीं होता है। ये उस तरीके के शैतान होते हैं और मैनिपुलेट तो करता ही है, और सेल्फ एस्टीम जैसा कि हमने बताया इनका कुछ नहीं होता है। बता दो दोस्तों, इसको मैं बहुत बढ़िया तरीके से आपको बताऊंगा कोर्स में, मैं एक एक चीज जो है लगातार एनवी करेंगे, कॉम्पिटिटिवनेस इनमें बहुत कूट कूट के भरी होती है, इतने ज्यादा कॉम्पिटिटिव होते हैं ये कि नहीं अरे तुम मुझसे आगे कैसे, तुम मेरे स्लेव हो, तुमको मेरे पीछे ही रहना है, और हमेशा अपनी बढ़ाई करेंगे, हमेशा आपसे बिल्कुल एकदम। अब कैसे इनको डील करना है, सबसे पहली बात तो भाई आपको एकदम इग्नोर करना है कि कोई ऐसा इंसान एग्जिस्ट भी करता है, और थोड़ा बहुत जवाब दे देना है। बाउंड्री सेट करनी है, हेल्दी डिस्टेंस मेंटेन करिए, और अपने आप को मतलब you you stand your ground, ठीक है, फर्म ग्राउंड। इस पे मैं दो घंटे की क्लास, ढाई घंटे की क्लास लूंगा पूरा नार्सिसिज्म पे कोर्स में, ठीक है। यही एक तरीका है और आपके पास तो एक कोई तरीका नहीं है। तो अब हम बात करते हैं कि क्या हर कोई सीक्रेट नार्सिसिस्टिक। देखिए, ऐसा एक हेल्दी नार्सिसिज्म जरूरी है आपकी सेल्फ स्टीम, जरूरी है आपका अचीवमेंट, जरूरी है आपकी सेल्फ वर्थ, लेकिन ये पॉजिटिव सेंस में होना चाहिए। आप अपने आप पे फोकस करें, हर कोई Narcissist है बट वो एक हेल्दी होना चाहिए। आप अपने एक्शन से अगर किसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं या अगला इंसान आपकी वजह से परेशान है, तो आप ये समझिए कि you are, आप गलत जा रहे हो। तो सेल्फ एस्टीम आपका बढ़िया, पॉजिटिव रियलिस्टिक व्यू होता है आपका, या इनका तो इन्फ्लेटेड होता है, ठीक है, ये सब पता नहीं कौन से डिल्यूजन में जीते हैं, ठीक है। तो वो रमीज राजा ने बोला था ना डिल्यूजनल सुपरस्टार, ये वही होते हैं। तो इसीलिए इनका एक बहुत ही पॉजिटिव आउटलुक और बहुत ही रियलिस्टिक व्यू होता है।
है ना। तो अगर आप ऐसे हैं, आप देखिए इसमें आपको लगेगा कि यार मैं भी तो नहीं Narcissist हूं, आप देखिए बस इतना आपको देखना है कि मेरे एक्शन की वजह से क्या बहुत ज्यादा परेशान तो नहीं हो रहा है दूसरा इंसान, या क्या उसकी गलती नहीं है। अगर बिना बात के आप किसी को, ये देखिए सबको आइडिया होता है, ये Narcissist को भी आइडिया कि कितना गलत है, अगर आप उनसे फ्रैंकली पूछेंगे तो बता भी देंगे। मैंने दो तीन Narcissist से डील किया, वो कह रहे थे कि भाई मुझसे मेरे दोस्त कोई रह ही नहीं सकते यार, नहीं है मेरा नेचर ऐसा, वो ये मान लेंगे अल्टीमेटली। तो इसीलिए हेल्दी नार्सिसिज्म मतलब आपकी सेल्फ स्टीम, सेल्फ कॉन्फिडेंस, ठीक है, they are very confident, they are very believed, और ये जरूरी भी होता है स्पेशली अगर आप पॉलिटिशियन हैं, आप एडवोकेट हैं, आप you know कोई मैनेजमेंट जॉब में हैं, तो ये सब तो चीजें आपको चाहिए ही। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप Narcissist वो नेगेटिव वाले, कॉवर्ट, सीक्रेट वाले, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, टेंशन मत लीजिए। अगर आप ये सब ट्रेट्स हैं तो ठीक है। उसके बाद एसर्ट करेंगे, रेजिलियंस होता है इनमें, है ना, फर्म होते हैं, अपनी बात को बहुत ही अच्छे से रखते हैं, एम्बिशियस होते हैं, they are quite motivated, socially काफी ज्यादा घुल मिल जाते हैं ये, तो ये हेल्दी Narcissist है, है ना। लेकिन अगर आप किसी को दुख पहुंचा रहे हैं वो फिर गड़बड़ है। तो बस यही लेक्चर था, I hope आपको अच्छा लगा होगा और हमारे कोर्स में आए, कोर्स में हम नार्सिसिज्म को पूरा खोल के रखेंगे। ओके, तो मिलते हैं फिर आपसे वहीं। Thank you so much.